दुनिया में अगर आप ध्यान देखेंगे और देंगे तो जितनी भी कुरांतियां की है या जितनी भी कुरांतियां करेंगे कुरांति मतलब बदलाब करेंगे चेंज करेंगे जीवन का तो वो मजदूर किसान करेंगे और मजदूर किसान के अलावा दुनिया में कोई भी व्यक्ति कुरांति नहीं कर सकता क्योंकि सबसे ज़्यादा संख्या मजदूरों की और किसानों की होती है और सबसे कम आमदनी उ रोटी नहीं मिलती पूरी तरह से, यानि कुछ लोगों को तो एक वक्ती रोटी है और वो भी आधी मिलती है, तो बदलाव करांती वही करता है, जिसके पास में कुछ ना हो, या यह कहें कि खोने के लिए कुछ नहीं है, पाने के लिए सब कुछ है, जो अमीर लोग है, या ज तो मालदार होना चाहेगा, गरीब तो होना नहीं चाहेगा, इसलिए हमेसा जो गरीब, दवार, कुछला आदमी है, जो किसान है, मजदूर है, वही करांती करता है, भारत में करांती कभी मजदूरों से, किसानों से हुई नहीं, तो उसका कुछ कारण है, क्योंकि मजदूर और किसान कभी खटे नहीं हुए बाकि दुनिया में खटे हो जाते हैं और इक खटे ना होने का कारण यानि संग ना होने का कारण इसलिए है क्योंकि उनको जो तोड़ा गया है वो सीड़ी वाइज सिस्टम में कास्ट में धरम में मजब में इन समय छोटे छोटे गुरुप में तोड़ा हुआ है ये एक कारण है जो बड़ा कारण है और दूसरा जो कारण है वो ये है कि उनको ये जानकारी नहीं है कि उनको इखटा होना है उनको पता ही नहीं है कि इखटा होना भी कोई उद्देश से कोई काम होता है वो ये जानते ही नहीं कि अगर वो इखटे हो जाएंगे तो उनको उनकी महरत का पूरा पैसा पूरा फर मिलेगा उनके पास भी पकता घर हो मकान होगा दुकान होगी उनके बच्चे भी पढ़ेंगे वो भी अच्छी जिनकी जीएंगे और जो लोग उनसे काम लेते हैं वो तो कभी उनको बताने से रहे क्यों बताएगा कोई कोई दुकान का मालिक अपने मजदूर को क्यों बताएगा कि अगर तू दुकान खोल हो या फैक्टरी में काम कर सकते हो या फैक्टरी के हिस्सेदार बन सकते हो कोई सरकार किसान को क्यों बताएगी कि एगर तुम्हें अनाज का पूरा दाम मिल गया या पूरा पैसा मिल गया तो तुम सरकार में आ जाओगे तो सरकार में जो बैठे हमारे लोगों की है जो बावा साथ वंबेटकर के नवी आई हैं उनकी प्रतिस पर्दा है कि वो भी भारत में जो सब कुछ संपन लोग है जिनके पास सब चीज है उनके बरावर में ना जाएं और इस बात का लगाता लगाता जगड़ा चलता रहता है बावा साथ वंबेटक छा ना उनके पास संगता ना वहो कोई बहुत बड़े खानदान से जमी दार से राजा महराजा से यहां तो थे क्योंकि सम्राटासो परतिसों के खांदान से वह अगर आज के परिपक्षम हां से थे यानि जहां उनके बच्चे जब मर्गे तो उनको दफनाने के लिए कफन भी नहीं थे ऐसे वो परिवार से थे पुराने राजा रहें वो अलग बात है पुराने बुद्धिष्ट रहें पुराने जगत गुरू रहें वो पुराने वो अलग बात है तो वो जो क्रांती है इसलिए दुनिया में अभुद्पुर्व है क्योंकि उस एक अकेले व्यक्ति ने भारत के सारे किसान, सारे मजदूर, सारे दवे कुछले लोगों को उठा कर एक साथ सम्विधान के दाइरे में लाकर बराबर कर दिया. यह कहने को उनको पैसा नहीं मिला, यह कहने को उनको सिक्षा बहुत बाद में थोड़ी सी लोगों को मिल पाई, और जब वो थोड़े से आगे बढ़ने सुरू हुए तो उनको फिर दवाने का प्रियास किया जाने लगा, और दवाने में वो सफल भी हो गए, क्योंकि दो बा काम क्यों करे, तो क्यों उसको कोई करने दे, यानि जो काम पहले से कोई बड़े बड़े लोग या बड़े बड़े आदमी या बड़े बड़े परिवार के लोग बड़ा काम कर रहे हैं, वो छोटा काम करेंगे नहीं, और छोटे लोग बड़ा काम करेंगे, तो छोटा का प्रवाब ने उठाएगा सबको अपना खुद उठाना पड़ेगा तो उठाने को कुछ लोग त्यार नहीं है यह दो बाते हैं जो लगाता लगाता संगर्स का रास्ता बनाती है और लगाता जीवन में संगर्स चलता रहेगा क्योंकि जो गंदे काम करते हैं वो छोड़ना चाहते हैं यह जगड़े का कारण है और यह रहेगा इसलिए जो लोग समझदार हैं और जो लोग जानते हैं कि इसको कैसे जीता जा सकता है वो लोग इखटे होते हैं और वो लोग इखटे रहते हैं और कमाल की बात तो यह है कि अगर बहुत कम लोग भी इखटे हो जाते ह तो भी जीत जाते हैं, क्योंकि भारत में अगर कम लोग भी खटे हो जाते हैं, तो उनकी संख्या भी जादा होती है, और अगर जादा लोग खटे हो जाएं, तो फुर तो कहना ही क्या है, इसका अधरन इससे देख सकते हैं, कि जो लोग भारत में आज के समय संपन हैं, जिनक बड़ीया गहने, बड़ीया बड़ीया सामाज जिनके पास सारे हैं, वो जितने भी लोग हैं, वो सारे खटे हैं, और अपनी इस बात को मैंटेन करने लिए हैं, कि हमारे पास सारे चीज़े रहें, जमीन जाजात, कोठी, बंगला हमारे पास रहें, कार, रेल गाड़ी, जहा आपके यहां समझ संग में तो कोई बाहर का आजाता है, कई बार कई ना समझ लोग उनके संग के लोगों को यहाँ ले आते हैं, जबकि उनको लाना नहीं चाहिए, मगर आपने देखा होगा कि हमारा कोई व्यक्ति उनके संग में नहीं जा सकता क्योंकि समण संग और बमर संग दो लाइन खिची हुई है बमर संग में समण आदमी का जाना मना है इसी प्रिकास समण संग में बमर आदमी का आना मना है आके क्या करेगा उसके पास तो सब कुछ है इसलिए आपको अगर अपनी महनत का फल चाहिए आपको अगर अपने किसान का हक चाहिए तो आपको संगर्स करना पड़ेगा और संगर्स के लिए आपको सबसे पहले संग करना पड़ेगा संग में आना पड़ेगा बिना संग में आए संगर्स नहीं कर सकते इसलिए जो कुछ समझदा लोग है वो भारत के छोटे-छोटे मजदूरों के किसानों के संग्ठन गुट बनाते हैं तो जो जानकार जो तेज लोग है वो इसके मालिक बन जाते हैं यानि संग है मजदूरों का और मालिक है जो मजदूरों के कर जाता है दिन वर सराब पीता है और रिखसे वालों के वुरुद काम करता है मजदूर का नेता वो मिलेगा जो मजदूर है यह नहीं किसानों का नेता वो मिलेगा जो किसान नहीं है यह एक बहुत बड़ा सडयंत्र है जो हमारे भोले भाले लोग समझ नहीं पाते क्योंकि उनका अपना कोई संग नहीं है और वो अपने संग के खुद मालिक नहीं है उनका जो संग धन है उसका मालिक कोई और है जो उनका दोस्मन है इसलिए अपने समण संग की बड़ी आवशकता है और अपने समण संग में यकीन करने के लिए और यकीन करना चाहिए क्योंकि पहले भी जब संग था तब ही हम मालिक थे तब हम मजदूर नहीं थे समराट असो के समय अगर उसके आप सिला लेखों में जाएंगे या उसके बाद में चार सो पांसो साल पले तक भी आप देखेंगे या बुद्ध का जतना भी सुत है या जो बुद्ध ने कहा है जो लिखा अगर आप उसमें जाएंगे और देखेंगे तो आप पाएंगे कि कहीं कोई किसान आंदोरन या कहीं कोई मजदूर आंदोरन नहीं है क्योंकि भेदभाव नहीं है क्योंकि कोई मजदूर दबा हुआ है नहीं क्योंकि किसानों को पूरा पैसा मिलता है क्योंकि किसानों के खेत में जो काम करता है वो खुशाल है उसके पास घर है मकान है सब कुछ है तो बुद्ध के किसी सूत में नहीं आता कि कोई मजदूर गरीब होगा या मजदूर का नाम भी नहीं आता या लेवर का नाम भी नहीं आता सारे लोग बरावर हैं और सबको बरावर का हिस्सा मिलत और जो काम करेंगे उसी मेंसे हमको खाना लेना है और इस खाने को शोशन को इतना जादा कर दिया है कि जो खेत में अनाज उगाता है उसको खाने को कुछ नहीं और जो कुछ नहीं करता वो उसका सारा ले जाता है ब्याज के नाम पे धमका कर, मार कर, पीट कर या सड़ेंत से या अंद्विस्वास में फैला के या दान के नाम से या कोई भागे भरोसे के नाम से किसी ना किसी तरीके से वो उसका सामान ले जाता है जो उसने पैदा किया है वो उसका ले जाता है आज के समय रुपे पैसे और जमील ले जाते हैं लोग और वो अपने दिमाग का इस्तमाल नहीं करते हमारी लोग और उनको दे देते हैं और उनके मन मस्तिक से गुलाम बने रहते हैं इन सारी बातों को बावा साब में देखा जाना बावा साब ने मजदूरों को बहुत पास से नजदीक से देखा संविधान में जो नियम बनाए है वो नियम अच्छे है जो लेबर लोग है वो भी अच्छे है मकर वहां तक लेबर पहुंच नहीं सकती क्योंकि लेबर पढ़ी लिखी नहीं होती है और जो पढ़ी लिखे होते हैं वो शोशन करते है 500 रुपे कमाने वाला जो मजदूर आज के समय है उसको 5,000 की फीज कहां से देगा वकील की और वकील मिना 5,000 से पहले हिलेगा नहीं और उसमें भी गारंटी नहीं कि केस जीतेगा या नहीं जीतेगा तो पांच यार देगा, दस दिन मजदूरी करेगा, दस दिन की मजदूरी चले जाएगी, तो क्या खाएगा, क्या कमाएगा, इसलिए उसका शोशन लगातार होता रहता है, नियाए मिलने के उमीद नहीं है, क्योंकि नियाए की परिणाली जो बनाई हुई है, वो उन लोगो के कानून कभी लेवर का भला नहीं करते हैं, जैसे गरीब आदमी को कोर्ट में कभी नियाए नहीं मिलता, वो तो वकील की फीस में नहीं दे सकता, कोर्ट में जाने का रास्ता उसे पता नहीं है, कोर्ट की भासा लगतरे की होती है, वो जानता नहीं है, सादरन भासा का आधिकरन हैं या कोट ऐसा कर सकती है या नहीं कर सकती है हकिकत यह है कि यह सब और ज्यादा उसको परशान करती है और ज्यादा शोशन करती है लोग इसमें जो एकवार्च चक्रवियों में फज जाता है वो निकल नहीं पाता तो इसका समाधान क्या है इसका समाधान यह है कि आपको इखटा होना है और इखटा होना है अपने ही अंडर इखटा होना है अपने ही नीचे खटा होना है किसी और के नीचे नहीं खटा होना है अगर आप किसी और के नीचे खटे होते हैं तो वो आपका शोशन करेगा और अगर आप अपने ही नीचे खटे होते हैं तो आप की छतर छाया है इसको आप ही चलाते हैं आप ही इसके नियम बनाते हैं आप ही अपने लिए डिमांड करेंगे और इसमें कोई परचा नहीं इसमें कोई कानून नहीं इसमें कोई नियम नहीं इसमें सिर्फ जुड़ना है और जुड़ना है तो बड़ा सरल है जुड़ना जुड़ना क्योंकि छे मिने हो चुके हैं जुड़ना जुड़ना कैसे है आप दस लोगों को इखटा कर लीजिए दस नहों सुरू में पांच हों छे हों साथ हों तीन हों दो हों एक साथ ही है कोई भी ह है उसका गुरूप बनाईए आपका एक छोटा सा यूनिट बनेगी गुरूप बनेगी मिनिमम दस लोगों की बन जाए तो बहतर है इससे ज्यादा की आप सकता नहीं है फिर अगले दस बनेंगे कम से कम अगर बनती है दो तीन की तो कोई दिक्कत नहीं है वो दस में एक बन्दा होगा जो उसका एड्मिन होगा जो उसका इंचार्ज होगा जो उसको बनाएगा उसको आप कह सकते हैं कि ये इसको बनाने वाला है वो जीरो है बाकी दस लोग और है तो ग्यारे आदमी की जरूत नहीं पड़ेगी बाहरी लीडर की जरूत नहीं पड़ेगी जो बमन समाज की लोग है उनकी आप सकता नहीं पड़ेगी क्योंकि समर्ण संग में बमन लोग नहीं आते हैं तो अपने ही लोग आएंगे तो अमीद है कि वो आप सब लोग लोग लिए अच्छा काम करेंगे, हमारे लिए अच्छा काम करेंगे, हम अपने लिए अच्छा काम करेंगे, क्योंकि हम किसी और के उपर depend नहीं है, ऐसा काम बहुत पहले हुआ, जब वो बुद्ध से पहले सम करते हैं यह नियम बात तक भी चलते रहे जिसको हम पंच परमैसर बोलते हैं या जिसको हम पंच आयत का मतलब है है आयत मयने होता है खिड़की धरवाजा यह पंच पंच म military है इत ऐसे अब से लिया गया है जिसमें पंच सील की पांच आयते हैं मगर यहां पांच जो हम बोलते हैं पंच परमुख हैं तो पांच लोगों को नोमिनेट कर लेते हैं उससे हम पंचायत बोलते हैं कि पंचायत लग लग रही है आज भी हमारे यहां पंचायत का बड़ा चलन है यह दरसल स क्षेकि दस जट मिल ज्ट जाएंगे तो सो लोग आपस में अपना फैसला कर लेंगे कहीं किसी के साथ में उत्पूणन होगा है तो दस लोगs मिल जाते हैं तो वो दूर कर सकते हैं उस पर बात कर सकते हैं बागी सब लोग एक दूसरे जुड़ेंगे जुड़ रहे हैं तो यहां से लेके और पूरे इंडिया के हर कौने में लोग जुड़ रहे हैं मीटिंग चल रही है तो वहां तक बात पहुंचेगी बड़ी समस्या का समधान नहीं होने वाला अगर आप ये उम्मीद करते हैं कि सरकार आपकी समधान कर देगी तो 70 साल में हुआ नहीं है और होने की उम्मीद भी नहीं है को इतना बड़ा काम नहीं होता लोगों को पढ़ाने का आप अगर क्यूबा जैसे देश में जाएंगे तो वहां क्यू हो सकता था अगर सरकार चाहती तो मगर सरकार अगर आपको पढ़ाएगी तो सरकार नहीं रहेगी यानि जो लोग सरकार में हैं आप उन से सवाल करेंगे इसलिए हर सरकार डरती है कि अगर हमने पढ़ा दिया तो हम सरकार में नहीं रहेंगे इसलिए सरकार में रहना जरूर करेगी चांस कम है अगर होना होता तो हो जाता आप किसी कोड से यह अम्मीद करें कि वो आपके लिए करेगी कोई आरडर पास हो सकता है कोई जज्ज्मेंट आ सकता है मगर इसो करने वाले लोग तो सरकार में बैठे हुए हैं इस ऎल्इमेंट करेंगे नहीं, तो वो मिलेगा रहीं. जन संक्या हमारी इतनी ज़्यादा है कि हम सब को पढ़ा दें, सब को काम पर लगा दें, तो सारे लोग समरद हो सकते हैं, सारे लोगों को पैसा मिल सकता है, हम तो बिदेसों में विच्छा solve नहीं हुई तो क्या कारण थे क्या नहीं थे फिर उनको हम कारण बता सकते इसलिए वो कभी नहीं चाहेंगे कि हमारा भला हो तो अपना भला करने के लिए संगंग सरनंग अच्छामी का फार्मूला पहले भी हिट रहा है और अभी भी हिट है कि आपको इखटा होना है बिना इखटा हुए आपकी कोई भी समस्या solve नहीं हो सकती कोई ये कहे कि मजदूर अनपड होते हैं इसलिए परिसानी है ये बात गलत है क्योंकि अनपड़ तो हम सुरू में सभी कभी न कभी रहे हैं जब हम कभीलों में रहे हैं कोई अच्छा तो रहा नहीं है बर हमें ग्यान था कभीलों में एक साथ रहने का तो हमारी समस्या solve हो सकती है कोई ये कहे कि गरीब हैं इसलिए हमारी समस्या है गरीब होना कोई समस्या नहीं है क्योंकि कोई भी सभेता सुरू में बहुत ज़्यादा अमीर नहीं रही है, सब गरीब रहे हैं, मगर वो एक साथ रहे हैं, एक साथ रहने से वो प्रॉस्परस हुए है, एक साथ रहने से उन्होंने बहुत सारे खेत बनाए हैं, एक साथ रहन संग सरनंग गच्छामी यानि संग की सरनंग में जाना पड़ेगा संग की सरनंग में नहीं जाएंगे इखटे नहीं होंगे तो कोई समस्या का समधान हो नहीं सकता क्योंकि जिनको समस्या का समधान करना है वो समधान की बात मानते हैं और समधान संख्या बल की बात मानता है और संख्याबल मजदूर और किसानों के पास है, हमारे पास है, जितने भारत में हम लोग हैं, उनके पास है, मगर अलग-अलग टुकडों में बिखरे होने की वएशे से दिक्कत ये आती है, कि हमारे संख्याबल संविधान के आगे बहुत छोटा है, और जो हमारे विरोध में हमारा शोशन करते हैं, उनका संख्याबल जादा हो जाता है, अलाकि वो संख्याबल बढ़ाने के लिए हमको इखटा होना पड़ेगा, और इखटे हुए बिना हमारा कोई चारा है नहीं, ये जो मजदूरों का आज का सैसन है या मजदूरों की बात है हम चर्चा करें कि ये कानून ऐसा है वो कानून ऐसा है इस कानून में ऐसा हो गया हमना ऐसा कार्ड नी बना उस कार्ड में हमें धर्ज हो गया या ऐसी बात हो गई ये अपनी जगे सही बात हो सकती है मगर ये सक्ति होती है संगे सक्ति का मतलब है कि जितना भी संग है जो खटा हो रहा है उसमें सक्ति है और उसमें कहीं नहीं लिखा हुआ कि संग पड़ा लिखा होना चाहिए या संग बहुत अमीर होना चाहिए या संग में बहुत लंबे चोड़े आदमी होने चाहिए या संग में सारे के सारे लोग पेट भरे होने चाहिए या संग में बड़ी-बड़ी मुच्छों वाले होने चाहिए या संग में सारे सफित कुटे वाले होने चाहिए संग का मतलब होता है सारे लोग बस संग की एकी सर्थ है कि अगर सारे लोग इखटे हो जाएंगे चाहें वो कैसे हैं लूले हैं लंगने हैं बिमार हैं अनपढ़ हैं पड़े लिखें हैं अफसर हैं नोकर हैं चाकर हैं ताकत बन जाती है अगर यह बात समझ में नहीं आती है तो 1984 याद दला देता हूँ आपको 1984 में जो दंगे हुए थे देश के अंदर उसमें सारी भीड इखटी हुई थी और भीड ने बहुत साई लोगों को मारा मारना गलत है दंगे करना गलत है मगर भीड एक सकती हो जाती है संग एक सकती हो जाता है सम्यक सकती भी हो सकती है अच्छी तरह से इस्तमाल करें सम्यधान के तेहत में तो सम्यक संग भी हो सकता है और अगर कानों तोड़के इस्तमाल करें तो वो आतंग बाद भी बन सकता है मगर मामला यह है कि जब लोग इखटे होते हैं तो एक सकती बनती है उसका उप्योग कैसे होता है वो अलग बात है मगा समण संग की यह खास बात है क्योंकि बुद्ध ने हम ऐसा सही सक्μख्ती के सम्हाल करें के लिए बताया है तो समय का समण संग हमेसा अच्छी सक्ष्टी सम्हाल करेगा जितना जल्दी हो सकता है उतना जुड जाईए समय बड़ा कम है कोई ये ना सोचे कि हम कहते रहते हैं कहते रहते हैं हमारा काम है तरसल अगर हम नहीं जुड़े तो ये सारी महनत बेका जाएगी बिना कुछ सोचे बिना कुछ समझे क्योंकि समझ संग आप से पैसा नहीं ले रहा है तो आपका कोई नुपसान नहीं है समझ संग कभी राजनीती में नहीं जाएगा तो इसलिए आपको कहीं डाउट करने की जोट नहीं है कि ये राजनीती में तो ना चले जाएंगे तो ये सबी लोगों का है, खाली ऐसा नहीं है कि समर्ण संग अगर बुद्धने बाद में इसके नियब बनाए है तो ये बुद्धी लोग आ सकते हैं, इसमें सारी लोग भी आ सकते हैं, चाहे वो बुद्ध को मानते हों या ना मानते हों, क्योंकि समर्ण संग में, जो हुआ है वो इसका मेंबर है चाहे वो चोटा बच्चा है चाहे वो वरत है चाहे बूरी है चाहे माता है चाहे गरीब है चाहे पड़ा है चाहे लिखा है कैसा भी है बस बमण नहीं होना चाहिए तो वो इसका मेंबर है तो इसकी मेंबर की कोई फीस नहीं है तो पॉलिक से में और जो वज्जी लोगों में था उसमें वैसाली में था उसने कभी पैसा खटा कियो एक पैसा खटा नहीं कियो जरूती नहीं पड़ती बस समर्संग लोगों के खटा करता है और लोगों के वेलफेर के लिए लोगों के भले के लिए खटा करता है तो समर्संग के अंदर ना पैसा लिया जाएगा, ना कभी पब्लिक से पैसा खटा होगा, ना ही ये राजनीती में जाएगा, इसमें सब तरह के लोग आ सकते हैं, बस बमण नहीं होने चाहिए, चाहिए, वो किसी भी मत को मानते हो, किसी पंत को मानते हो, उससे कोई फ्रक नहीं पड़ता, बमण नह होना चाहिए यह समर्ण संग की खास बात है तो यह करेगा क्या दरसल जब सारे लोग समर्ण संग में खटे हो जाते हैं तो वो जो करना चाहते हैं वो खुद करते हैं कोई उनको उपर से डायक्षन नहीं देता तो कि इसमें कोई व्यक्ति नेता नहीं बन सकता कभी भी समण संग में आज तक भी एक भी नेता पैदा नहीं हुआ ना ही एक भी नेता बना है कोई व्यक्ति ज़्यादा काम कर सकता है कोई कम कर सकता है या समण संग कुछ लोगों को कह सकता है तुम ये काम करो तुम ये काम करो तुम ये काम कर रहे हैं और इनकी संक्याव कई हजार हो गया क्योंकि मीटिंग लगाता लग रही है जैसे डॉक्टर्स काम कर रहे हैं इंजिनिर्स काम कर रहे हैं वकील काम कर रहे हैं जैसे महराष्ट के अंदर मीटिंग लगनी सुरू होगी है जैसे दिली में मीटिंग चल रही है जैसे ग है हमारा ही संग है दरसल हमी संग ही है हमी सबसे पुराने समर संग रहे हैं समर संग हमारा ही पेटेंट है दुनिया में बाकी लोगों ने संग बनाया है इसको देखता बनाया है इसके वही नियम है जो पहले है जो इसके अंदर कभी व्यक्ति क्योंकि जो बुद्ध ने विक् गद्धी नहीं बनाई जैसा आजकल कि जो लोग है संत वगरा हैं वो क्या करते हैं लोगों के खटा करते हैं फिर पैसा खटा करते हैं फिर जमीने खईते हैं फिर उस पर गद्धी बना लेते हैं फिर उपने परिवार में गद्धी दे के जाते हैं फिर आगे बुद्ध ने म ये तो आप पीछे भी जगर्ण हो तो आप पहले ही नॉम्मिटेट कर दो ओ कि आपके पीछे कौन गुरू रहे गा तब बुद्ध ने ये कहा था कि जितना मेरे पास बताने को था मैंने तुम्हें सब बता दिया है फिर भी कोई डाउट हो तब पूछ लो और तुम्हारा जो नेता है वो धम रहेगा धम का नेता धमी रहेगा धम को तुमको रास्ता दिखाएगा अगर मुझे देखना हो मेर सुननी हो तो धम को देख लेना मैं सारी बात उसमें बता कर जा रहा हूं इसलिए पूरी दुनिया में आज तक भी धम चलता है और धम बड़े प्यार से चलता है तीन अरब से ज़्यादा लोग हैं जो बुद्ध के धम में आज भी हैं उनकी फिलोस्पी को आज भी मानते ह हैं पुरीं दुनिया में जो फैले हूँ है और दे बाइडे हैओक की इसमें पड़र राजय संग बना तो हम उन्रती की तरफ जाने लगे और जब हम विखेर दी गए टूट गए जातों में फिर दुवारा से लेके आए जातीयों में तो हमारा पतन होने लगा यहां बहुत सारे लोग ऐसे हैं 120 लोगों में जो नई लोग हैं हो सकता है कि उनको वीदा पीपल समढ़ संग यानि वीदा पीपल भी समढ़ संग है अपना परसंद पूछे और जो मजदूरों का है वो यहां महिश चंद्रा जी है वो मजदूरों में काम करते हैं वो चोटी मोटी समस्य और अपने आडियाज लोगों को बताएंगे कैसे कैसे वो काम करना है जुड़ना है जुड़ना है जुडएंगे जीतेंगे जब जब वाले कभी हारते नहीं है चीटियां जोड़ती है तो बहुत बड़ा बजन उठाक ले जाती है कि लिए चीटी पे तो कुछ नहीं हो सकता धन्यवाद किसी का कोई प्रसंद हो तो पूछ ले आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते है, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी उतियं पी बुद्धं सेनं गच्छामी दूतियं पी दम्मंग सेनं गच्छामी दूतियं पी दम्मंग सेनं गच्छामी दूतियं पी दम्मंग सेनं गच्छामी दूतियं पी सेन्गं सेनं गच्छामी दोखियं पी सन्दम सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी दोखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी तरतियं पी सन्दम सर्णं कच्छामी